नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy की इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपको लगभग सभी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो चलिए दोस्तों देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो का पहला प्रश्न है, मैकमोहन रेखा सीमा विभाजन करती है। मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच में पड़ती है या किन देशों की सीमा को मैकमोहन सीमा के नाम से भी जाना जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी कि भारत और चीन। दोस्तों भारत और चीन के बीच की रेखा को मैकमोहन सीमा के नाम से जाना जाता है। क्या? मैकमोहन सीमा के नाम से। बात करें दोस्तों भारत और पाकिस्तान की, तो भारत और पाकिस्तान की सीमा को कहते हैं रेड क्लिफ रेड क्लिफ सीमा के नाम से। इसके बाद बात करें भारत और बांग्लादेश की, तो भारत और बांग्लादेश की सीमा जो पड़ती है उसको भारत और बांग्लादेश सीमा के नाम से ही जाना जाता है। दोस्तों भारत और म्यांमार, तो दोस्तों भारत और म्यांमार की सीमा को भी भारत म्यांमार सीमा के नाम से ही जाना जाता है। इसके बाद चलें दोस्तों अगला प्रश्न है, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? ऑप्शन है ए हीराकुंड, बी भाखड़ा नांगल बांध, ऑप्शन सी नागार्जुन बांध, ऑप्शन डी टेहरी बांध। तो इसका दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि टेहरी बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है। दोस्तों यह उत्तराखंड राज्य में बना हुआ है, टेहरी जिले में। कहाँ? उत्तराखंड राज्य में। और दोस्तों टेहरी जिला, टेहरी जिले में बना हुआ है, जिस इसकी ऊंचाई है दोस्तों दो सौ इकसठ मीटर, दो सौ इकसठ मीटर इसकी है ऊंचाई। और दोस्तों यह दो प्रमुख नदियों पर बना हुआ, एक नदी का नाम है भागीरथी और दूसरी नदी का नाम है भीलंगाना, दूसरी नदी का भीलंगाना नाम है नदी का। दोस्तों इस टेहरी बांध को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, वह है स्वामी राम तीर्थ सागर बांध। क्या? स्वामी राम तीर्थ सागर बांध के नाम से भी टेहरी बांध को जाना जाता है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा कहाँ से होकर नहीं गुजरती? कर्क रेखा कहाँ से होकर नहीं गुजरती? तो दोस्तों option A Gujarat, option B है उड़ीसा, ऑप्शन सी त्रिपुरा या ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल। तो दोस्तों कर्क रेखा है जो भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कितने? आठ राज्यों से होकर गुजरती है। दोस्तों यह सबसे पहले गुजरात में प्रवेश करती है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, मिजोरम, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और झारखंड राज्य से गुजरती है। दोस्तों यहाँ इस ऑप्शन है उड़ीसा, यानी कि उड़ीसा राज्य से नहीं गुजरती। उसका सही आंसर हो जाएगा उड़ीसा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, भारत का क्षेत्रफल में कौन सा राज्य सबसे बड़ा है? भारत का क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? Option A Madhya Pradesh, option B Uttar Pradesh, option C Maharashtra, option D Rajasthan. तो इसका दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है। भारत का सबसे बड़ा राज्य है। लगभग इसका क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर। इसका क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। दोस्तों इसके बाद बात करें तो यह इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है मध्य प्रदेश, तीसरे नंबर पर आता है दोस्तों महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश है। दोस्तों यह उत्तर प्रदेश आता है चौथे नंबर पर आता है उत्तर प्रदेश। पहले पे राजस्थान, दूसरे पे मध्य प्रदेश, तीसरे पे महाराष्ट्र, चौथे पे आता है उत्तर प्रदेश और पांचवें नंबर पर आ जाता है दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर। तो दोस्तों यह रहे क्षेत्रफल के अनुसार राज्य। पहले सबसे बड़ा राज्य राजस्थान, राजस्थान से छोटा दूसरे नंबर पर मध्य प्रदेश, तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र और चौथे नंबर पर आएगा उत्तर प्रदेश। इसके बाद चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारत किस गोलार्ध में पड़ता है या भारत किस गोलार्ध में स्थित है? तो इसका सही आंसर है भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ऑप्शन ए उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? Option A K two, option B Kanchenjunga, option C Nanda Devi या ऑप्शन डी नंगा पर्वत। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए यानी कि केटू। दोस्तों केटू जो चोटी है जो भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में पड़ती है, पीओके में, जो कि अभी जिसे पाक अधिकृत कश्मीर के नाम से भी जाना जाता है। यह दोस्तों अभी पाकिस्तान के कब्जे में है, लेकिन भारत की ही मानी जाती है। दोस्तों जो है कंचनजंगा है यह भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है जो कि सिक्किम राज्य में पड़ती है। इसके बाद चलते हैं आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है, भारत के अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से लगे समुद्र तट की लंबाई लगभग कितने किलोमीटर है? अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से लगे समुद्र तट की लंबाई लगभग कितनी है? ऑप्शन आपके सामने ए है सत्तावन सौ किलोमीटर, ऑप्शन बी इकसठ सौ किलोमीटर, ऑप्शन सी पचहत्तर सौ किलोमीटर या ऑप्शन डी तिरसठ सौ किलोमीटर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी यानी कि इकसठ सौ किलोमीटर। इकसठ सौ किलोमीटर है समुद्र तट की लंबाई। दोस्तों बात करें तो यह अरब सागर और बंगाल की खाड़ी, जैसे कि दोस्तों अपना यह देश है जो भारत देश लगभग ऐसा बना हुआ है, इस टाइप बंगाल की खाड़ी है और इस तरफ है अरब सागर। तो दोस्तों यहाँ से लेके अरब सागर और यहाँ तक बंगाल की खाड़ी, इस दोनों की लंबाई लगभग इकसठ सौ किलोमीटर है। और दोस्तों जो राज्य यहाँ पर पड़ते हैं इस साइड अंडमान निकोबार द्वीप समूह या फिर यहाँ पर लक्षद्वीप, दोस्तों सभी संपूर्ण की लंबाई पूछे तो अपन को बताना है कितनी, पचहत्तर सौ किलोमीटर, कितनी, लगभग पचहत्तर सौ किलोमीटर हो जाती है। संपूर्ण भारत के समुद्र तट की लंबाई है पचहत्तर किलोमीटर, पचहत्तर सौ किलोमीटर सब मिलाकर। या इसमें लक्षद्वीप भी शामिल होगा, अंडमान निकोबार द्वीप शामिल होगा और यह प्रायद्वीपीय भारत भी शामिल होगा। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, गारो और खासी पहाड़ियाँ किस पर्वत श्रेणी के भाग हैं? गारो और खासी पर्वत पहाड़ियाँ किस पर्वत श्रेणी के भाग हैं? तो इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी पूर्वी घाट पहाड़ियों के भाग हैं गारो और खासी। इसके बाद चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? कितने प्रतिशत है? भारत का कुल क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितने परसेंट है? तो दोस्तों ऑप्शन ए दस पॉइंट बयासी परसेंट, ऑप्शन बी एट पॉइंट सत्तर परसेंट, ऑप्शन सी दो point four three percent, option D four point five six percent. इसका सही आंसर ऑप्शन सी यानी कि two point four three percent है भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल के हिसाब से। इसके बाद चलते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? दोस्तों option A Indira point, option B Rameswaram, option C Madurai या ऑप्शन डी कन्याकुमारी। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए यानी कि इंदिरा पॉइंट। दोस्तों इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु है जो कि बड़ा।
निकोबार में पड़ता है। कहाँ पर? बड़ा निकोबार में पड़ता है। दोस्तों इसके कन्याकुमारी की दोस्तों बात करें दोस्तों, यह कन्याकुमारी जो है यह प्रायद्वीपीय भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है। क्या प्रायद्वीपीय भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु की बात करें तो कन्याकुमारी, और भारत का बात, भारत की बात करें तो इंदिरा पॉइंट है जो कि अंडमान निकोबार में स्थित है। इसी के साथ दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करना, दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, यदि ना आया हो तो प्लीज़ वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं और आप मुझे प्लीज़ बताएं कि इसमें क्या मिस्टेक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।